शाहजहांपुर में दिल को झकझोर देने वाली घटना सामने आई है, जहां एक कलयुगी बेटा अपनी बीमार मां को सरकार क्वार्टर में बंद करके चला गया, जिसके बाद भूख और बीमारी से महिला की बंद कमरे में ही मौत हो गई। मामला थाना सदर बाजार के रेलवे कॉलोनी का है। वहीं क्वार्टर से बदबू आने पर जब लोगों ने पुलिस को सूचना दी तो पुलिस मौके पर पहुंचकर क्वार्टर का ताला तोड़ा तो सबके होश उड़ गए। आनन फानन में पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और महिला के बेटे की तलाश शुरू कर दी। जानकारी के अनुसार सलील चौधरी रेलवे में टीटी हैं और पड़ोसियों की माने तो महिला का बेटा सलील अक्सर अपनी मां को सरकारी क्वार्टर में बंद करके दो दो दिन के लिए चला जाता था।
सर एक महिला की मौत हुई है क्या पूरा मामला है?
देखिए, ये सदर बाजार थाना क्षेत्र के ये रेलवे कॉलोनी है। ये एक टीटी का मकान है सरकारी, और इसमें वो टीटी अपनी माँ के साथ रहते हैं। माँ की उम्र लगभग उन्नीस नब्बे साल के लगभग लग रही है। ये बताते हैं कि टीटी को शराबी प्रकृति का था और ये यहाँ पर नौकरी वोकरी भी नहीं करता था, तो एबसेंट चल रहा है। और इनकी माँ का ऐसा लग रहा है कि कोई मतलब यहाँ कोई खाने पीने की व्यवस्था इसने नहीं कर रखी थी, तो ये यहाँ पड़ी रहती, हो सकता बीमार भी रही हो, तो इस वजह से अब ये टीटी अपना यहाँ से गायब हो गया है था कुछ दिन पहले, क्योंकि ना तो वो नौकरी करता था और ना कोई काम कर रहा था। तो लगता है कि भूख से और शायद जो है ठंड की वजह से इनकी डेथ हो गई है।
तो क्या पोस्टमार्टम कराया जाएगा?
हाँ, अब चूंकि पुलिस को इसकी सूचना मिली है तो मृत्यु का जो है सही पता लगाने के लिए हमको पोस्टमार्टम इसका करना पड़ेगा और यहाँ के स्थानीय लोगों की पंचायतनामा के आधार पर हम इसका पोस्टमार्टम कराएंगे।
फिलहाल पुलिस महिला की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने का इंतजार कर रही है। इस घटना के सामने आने के बाद एक बार फिर समाज को शर्मसार होना पड़ा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए शाहजहांपुर से नंदलाल की रिपोर्ट।